किसी को कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकता है।
मैम मैम ऑफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन जो बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं उनकी पढ़ाई कैसे होगी? राहुल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से।
अरे तुम उसकी टेंशन मत लो, वो अभी भी teachmint ऐप के द्वारा हमारे साथ लाइव है। शहर शहर गांव गांव अब टीचर्स ले रहे हाइब्रिड क्लास teachmint के यूनिक फीचर्स के साथ।
जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel online smart career opportunities पर। तो फ्रेंड्स, एक बार फिर से हाजिर है आपके सामने एक और बेहतरीन वीडियो लेके, एक और इम्पोर्टेंट वीडियो लेके। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं और एग्ज़ाम दे चुके हैं skt और msw des की, जो 31 अक्टूबर को आयोजित की गई थी, जिसका रिजल्ट आने वाले एक सप्ताह के अंदर यानी कि दिसंबर के फर्स्ट वीक में जारी कर दिया जाएगा। तो जिस भी भाई के अच्छे नंबर बन रहे हैं वो फिजिकल की तैयारी शुरू कर दे। वैसे भी फिजिकल में ओनली 10 मिनट में आपको 1600 मीटर की रनिंग पूरी करनी है। तो फिजिकल आपको अपनी हेल्थ के लिए करते रहना है, अच्छी सेहत के लिए करते रहना है, फिर भी आपको कोई रिस्क नहीं लेनी है। तो फिजिकल के बाद प्रोसेस होने वाली है आपकी मेडिकल की। तो उसी के ऊपर आज की वीडियो में हम चर्चा करने वाले फ्रेंड्स कि मेडिकल में क्या-क्या होता है, कि हार्ड होता है या नॉर्मल होता है, कौन-कौन से पॉइंट बनते हैं, कहाँ-कहाँ पे पॉइंट बन सकते हैं। तो इसी के ऊपर हम चर्चा करने वाले। वीडियो को शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दें। तो आज की वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि रीमेडिकल के लिए कितना टाइम मिलेगा, यानी आपको जब टेम्परेरी रेफर दिया जाता है तो फिट होने के लिए आपको कितना टाइम मिलता है, तो इसी के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे सबसे पहले पॉइंट का, कि सबसे पहला पॉइंट है फ्लैट फिट का। यहाँ पे कई देखते हैं, कई बंदों की पैर की तली एकदम चपटी होती है, तो ये भी पॉइंट बनता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात बता देता हूँ, यहाँ पे बी आर ग्रीफ का मेडिकल नेवी की तरह होता है लगभग, ना ही ज़्यादा हार्ड और ना ही ज़्यादा ईजी, यानी एयरफोर्स का थोड़ा हार्ड माना जाता है, लेकिन नेवी का ठीक ठाक माना जाता है मेडिकल। उसी की तरह आपका मेडिकल होने वाला है। तो सबसे पहले आपको एक इम्पोर्टेंट बात बता देता हूँ, अगर आपके अच्छे नंबर बन रहे हैं, आपका मेडिकल अभी तक नहीं हुआ है किसी भी सेना भर्ती में, तो आपको बाहर से किसी सिविल हॉस्पिटल में एक बार चेकअप मेडिकल करवा लेना चाहिए आपको अपनी सेफ्टी के लिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला पॉइंट बता चुका हूँ। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 2 की।
पॉइंट नंबर दो में आता फ्रेंड्स यहाँ पे नौकनी, यानी घुटनों का, यानी घुटनों के बीच गैप ना होना, तो ये भी एक पॉइंट बनता है। अगर ज़्यादा गैप है तो भी पॉइंट बनता है, अगर घुटने आपस में टच हो रहे हैं तो ये भी पॉइंट है। ओके फ्रेंड्स, तीसरा पॉइंट है फ्रेंड्स यहाँ पे, तीसरे पॉइंट की बात करते हैं यहाँ पे कंपन की, यानी कि आपके हाथों में, बॉडी में कंपन का होना, तो ये भी एक पॉइंट माना जाता है और नेवी में दिया जाता है, तो ये भी एक कम पॉइंट है। ओके फ्रेंड्स, अब पॉइंट नंबर चार की बात करते हैं हाथों में बैंड की। तो हाथों में बैंड ये ज़्यादातर कैंडिडेट्स के पाया जाता है, सबसे ज़्यादा पॉइंट ये मिलता है हाथों में बैंड का। तो फ्रेंड्स आपको बता दूं यहाँ पे पंद्रह से सोलह डिग्री तक बैंड अलाउड होता है यहाँ पे। ओके फ्रेंड्स, पंद्रह से सोलह डिग्री तक का बैंड चल जाता है। तीसरा पॉइंट है फ्रेंड्स, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे शायद पांचवा पॉइंट है। तो पांचवा पॉइंट हाथों में पसीने का आता है, हथेली में पसीने का, तो ये भी पॉइंट होता है। तो इसका इलाज बता देता हूँ फ्रेंड्स, हाथों में पसीना अगर ज़्यादा आता है तो आप हाथों में फिटकरी रगड़ सकते हैं। फिटकरी रगड़ेंगे अगर दस पंद्रह दिन तो हाथों में पसीना आना कम हो जाएगा। छठा पॉइंट है फ्रेंड्स यहाँ पे डीएनएस का, नाक के अंदर पतली सी ये यहाँ पे हड्डी होती है, तो इसका पॉइंट भी देते हैं। तो इसके लिए आपको टाइम मिलेगा फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपको पॉइंट दिया जाता है तो उसके लिए टाइम मिलेगा आपको, करीब री मेडिकल के लिए टाइम मिलता है इक्कीस से तीस दिन के करीब टाइम मिलता है आपको। तो इसके अंदर अगर आप चाहे तो ऑपरेशन भी करवा सकते हैं अगर पॉइंट मिलता है तो, कोई दिक्कत की बात नहीं है फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑपरेशन भी करवा सकते हैं। अब बात करते हैं दांतों की। तो दांत आपके एकदम पंक्तिबद्ध होने चाहिए और एकदम साफ सुथरे होने चाहिए, एनिमल नहीं होना चाहिए। अगर आपके दांतों पर मैल लगा हुआ है तो आप अभी से कहीं बाहर डॉक्टर के पास से आप दांतों का एनिमल यानी मैल साफ करवा लेना, क्योंकि ये पॉइंट दिया जाता है ज़्यादातर आँख दांतों पर मैल का और कानों में मैल का, तो ये पॉइंट दिए जाते हैं। तो अच्छा यही होगा कि आप मेडिकल के लिए जाने से पहले आप दांतों को और कान को ज़रूर साफ करवा के जाइए फ्रेंड्स, वरना आपको कोई फालतू में कोई पॉइंट मिल जाए, कोई रेफर मिल जाएगा। तो इससे बचने के लिए आप पहले ही कान और दांत साफ करवा के जाएं। एक और पॉइंट है फ्रेंड्स यहाँ पे, कान के पर्दे पर सफ़ेद दाग का होना, ये भी पॉइंट दिया जाता है। तो तो मेडिकल के लिए जाने से पहले अगर आपने नहीं करवाया है तो आप बाहर किसी सिविल हॉस्पिटल में, सरकारी हॉस्पिटल में जाके अपना मेडिकल चेकअप करवा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे आँखों की। तो आँखों के अंदर आपको पता ही है यहाँ पे कलर विजन किसी भी भर्ती में अलाउड नहीं है। अगर आपके कलर विजन है तो आप डिफेंस में नहीं जा सकते। अब बात कर लेते हैं आँखों की दृष्टि की, यानी चश्मे की, कि चश्मा अलाउड है या नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे चश्मा अलाउड है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन में दिया गया फ्रेंड्स, यहाँ पे बेटर आइज के लिए सिक्स बाई ट्वेल्व है और ख़राब आँखों के लिए सिक्स बाई थर्टी सिक्स। तो फ्रेंड्स किसी भाई को, किसी फ्रेंड को अगर प्राइवेट प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं फ्रेंड्स। अभी से अपना इलाज करवा ले, क्योंकि ये अब की बार आपके लिए गोल्डन चांस होने वाला है। क्योंकि बीआरओ में अगर आप एग्ज़ाम में क्लियर, एग्ज़ाम क्लियर हो गया है तो आपको नौकरी लगने के चांस 85% तक हो जाते हैं। तो मेडिकल ही एक ऐसी प्रोसेस बचेगी जिसमें आपको आउट नहीं होना है, यानी कि मेडिकल में ज़्यादा आउट होते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे अपनी सावधानी बरतनी है पहले से ही। अपनी अगर जॉब लगना है आपको बी आर gref में तो आपको मेडिकल पॉइंट लेने से बचना होगा, रेफर नहीं लेना आपको। और अभी से आपको जो भी सलाह लेनी है डॉक्टर से अभी ले लें, क्योंकि आपके पास बहुत टाइम है अभी। ओके फ्रेंड्स, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, अभी भी कोई क्वेश्चन है, डाउट है, तो आप, मैंने मेरे नंबर व्हाट्सअप नंबर डाल रखे हैं, तो आप वहाँ पे व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ फ्रेंड्स, जय हिंद। मैं आपके बेहतर भविष्य की कामना करता हूँ।